फ्रेंड्स, आज इसके वीडियो में मैं इंडियन जो सिनेमा था उसमें एक दौर था साथ के आसपास जिसको कहा गया चॉकलेटी हीरोस का दौर था और वो जमाना ऐसा था जिसमें हीरो के ने नक्ष उनका फिजिकल बिल्डप सभी कुछ बहुत अच्छा होना चाहिए तब ही वो हीरो बन सकता था और उस समय जो कुछ हीरोस रहे उस दौर की वो काफी सुन्दर माने जाते थे बहुती देखने में बहुती सुन्दर थे वो सभी जैसे कि विश्वजीत राजेंदर कुमार धर्मेंदर शशी कपूर ये सभी मनोज कुमार ये सभी चॉकलेटी हीरोस का दौर था और एक और बात जो देखी जाती थी हीरोस जो है उनको उनके उपर जो गाने फिल्माए जाते थे उसमें एक जो विशेश बात जो देखी गई तो वो ये विशेश बात थी कि गिटार का प्रचलन हुआ और हीरो को गिटार के साथ दिखाया गया जैसे हीरो गिटार लेकि गाना का रहा है बहुत सरे जो हीरोस थे उनको गिटार के साथ दिखाया गया और गिटार बहुत प्रचलित हुआ बहुत लाइक किया गया यंग जो जनरेशन थी गिटार के प्रदि बहुत आकरशित हुआ करती थी जैसे विश्वर जी साहब ने भी गिटार के साथ किया गिटार के साथ एक्टिंग की उन्होंने उसके साथ ही फिर वही दिल लाया हूं में जो गाना है लाकों है निगाह में जिन्दी की राम उसमें भी गिटार उन्होंने लिया है अपने हाथ में जॉय मुखरजी साफ ने और कई फिल्मों में मेंडोलिन के साफ भी बताये गया है एक बहुत पुरानी फिल्म है राजकुमार साफ की जिसमें उन्होंने मेंडोलिन ली हुए लेकिन वो बजा नी रहे उन्होंने खाली इसमें लटकाई हुए और हम नए दोर में आये तो अमिदाब बच्चन साब ने एक गिटार के साथ गाना गया है फूलों के ढेरे हैं साये गने रहे हैं ये शायद मेरे क्याल से मजबूर फिल्म का गाना है उसमें वो गिटार बजाती हैं इस गाने में तो ये एक बहुत ही विशेश बात देखी गई फिल्मों में लेकिन इसमें मैं यहां कहना चाहूँगा कि विश्वजीश साब ने जो गिटार के साथ एक गीद गाया है जिसे मैं कोशिश करूँगा आज वो बहुत ही उन्होंने उम्दावस में एक्टिंग की है और वो ऐसा लगता है जैसे वो गिटार के आर्टिस्ट गिटार बजाना जानते हैं तो मैं उनको कहूँगा कि दे पर्फेक्ट गिटार बॉई ओफ इंडियन सिनेमा मिस्टर विश्वजीश चटेजी विश्वजीश साब ने का एक बहुत दौर था उनकी बहुत सारी फिल्में हिट हुई सुपर हिट हुई और अच्छी अच्छी फिल्में उनकी थी वो बहुत ही व्यस्त हीरो माने जाते थे उस जमाने में अच्छी अच्छी फिल्में जिसमें स्टोरी भी हुआ करती थी मुजिक भी हुआ करता था सब्सक्राइब और जिसमें कि यह अच्छी बहुत अच्छी फिल्म थी यह मेरे संद्र ते की इसके गाने बहुत अच्छे थे गीत बहुत उसके प्रसिद्ड हुए ऐसे अने बहुत सारी फिल्में उन्होंने अच्छी उपासना मैं सुन्दर इनाइटी लेंडन बहुत सारी फिल्में जो उनकी थी उसमें गाने के कहानी के साथ साथ गाने भी बहुत अच्छे थी तो आज मैं उनकी फिल्म का एक गीत जो है जो गिटार के साथ उनके गाया है उसको कोशिश उसको गाने कोशिश करूँगा लाखों हैं यहां दिल वाले और प्यार नहीं मिलता आखों में किसी की वफा का एकरार नहीं मिलता लाखों हैं यहां दिल वाले और प्यार नहीं मिलता आखों में किसी की वफा का एकरार नहीं मिलता मेह फिल मेह फिल जा देखा हर दिल में समा कर देखा हर साज पे गा कर देखा मेह फिल जा देखा हर दिल में समा कर देखा हर साज पे गा कर देखा दिल को कहीं चैन न मिला और दिल को कहीं चैन न मिला मैं तो दुनिया में प्यारे अकेला ही रहा लाखों हैं यहां दिल वाले और प्यार नहीं मिलता आँखों में किशी की वफा खा इकरार नहीं मिलता लाखों हैं यहां दिल वाले और प्यार नहीं मिलता आँखों में किशी की वफा खा इकरार नहीं मिलता इस दिल को कहां ले जाए कुछ आप अगर फर्माए तो आप के हम हो जाए कुछ आप अगर फर्माए तो आप के हम हो जाए केह दो हमें हस के जरा और केह दो हमें हस के जरा अज जो कुछ भी दिल ने तुम्हारे है काहा लाखों हैं यहां दिल वाले और प्यार नहीं मिलता आखों में किसी की वफा का इकरार नहीं मिलता आखों हैं यहां दिल वाले और प्यार नहीं मिलता आखों में किसी की वफा का इकरार नहीं मिलता यह गीत जो है महिदर कुपूर साब ने गाया है बहुत अच्छा गीत है तो मैं यह कोशिश की आपको कैसा लगा ज़रूब बताईए अभावों के साथ गाना है म्यूजिक बेक्ग्राउंड म्यूजिक के बिना गाना बहुत कटी नहीं है धन्यवाद शुबराद दे